वेलकम बैक टो मैं चैनल मैं हूँ रोशनी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मालपुआ का रेसिपी जो आज मैं बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनाऊंगी एक सिंपल सा इंग्रिडियन्ट इसमें आड करूंगी और जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा सुझी अब इसमें अड़ करेंगे 2 टबल स्पून रिफाइन और यहां आप घी ऑड़ कर सकते हैं तीनों चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो यह प्रॉपर्ली हमें मिक्स कर लेना इस तरीके से मैं चेक किया है तो इसकी बाइंडिग बहुत ही अच्छी तरी क्रीम मलक jeux 1 sec 4 x 4 cup आप्क भी स्कतिक सब औा वे झाड सेमी ठीक ठीकम अवे टीज हैं, to pay off call स्लोली स्लोली इसमें आड़ करें अब हम इसमें आड़ करेंगे कस्टर्ड पाउडर 1 टेबल स्पून यह सबसे इंपोर्टेंट इंग्रिडेंट है जो मैं आज मालपुआ बना रही हूं तिसका जो फ्लेवर है वह काफी डिफरेंट आएगा यही कस्टर्ड पाउडर अब हम आड़ करेंगे चीनी यहां पर 2 टेबल स्पून मैंने चीनी आड़ किया है और लगभग 12-15 हमने किशमिस आड़ किया है इन सब चीजों को आपस में फिर से मिक्स कर लेंगे तो यह दिखिए बैटर अगर आपको हलका सा थिक लगे कस्टर पाउडर आड़ करने के तो यह बैटर हमारा बिल्कुल तयार है परफेक्ट टेक्चर में तो अभी से हम कवर करके 10-15 मिनट के लिए रखेंगे यहां पर हमने ओड़ किया पैन ले लिया इस अची तरह से गरम कर लेंगे और गरम करने के बाद हम लो फ्लेम करके इसमें इस तरीके से इस तरीके से ह शिए और जैसे पैन यहां बढ़ा है तो एक साथ मैं तो इक जाए अगर अगर पान का बेस चोटा है तो एक बार में एक ही आँ अगर स्वेस है तो आप जादा-भी कर सकते हैं तो यह मैंने एक बार में तीन फ्राइ किया है मीडियम फ्लेम पर इसे हम अलटते पलटते हू अब निकाल लेते हैं और फिर से हम इसमें जो बाकी के बच्चे बैटर है उसे भी डालकर हम मलपुआ रेडी कर लेंगे तो यह जो इंग्रिडेंट है कस्टड पाउडर उसे आप आड करके जरूर इस तरीके से मलपुआ बनाए तो इस पर आपको डिफरेंट टेस्ट तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए थैंक्यू सो मस् थैंक्स फूर वाचिंग बाई बाई